Hello friends, welcome to my channel KingRiyanKhanGarden. Friends, आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लावर्स प्लांट्स जिसका नाम Sadabahar plants है और इसको हम विनका और Periwinkle भी कहते हैं। इसके अलावा भी और भी बहुत सारे इस प्लांट के नाम होते हैं। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि इसकी केयर किस तरीके से करते हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट बात ये आपको बताऊंगा कि इस प्लांट्स के अंदर किस तरह मैं भर भर के फ्लावर्स हासिल कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं कि एक एक टहनी के अंदर मल्टीपल फ्लावर्स, तीन तीन चार चार पाँच पाँच छः छः फ्लावर्स आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे। तो इसका क्या राज है, किस तरीके से मैं अपने इस फ्लावर प्लांट के अंदर सर्दियों के अंदर भी इतने सारे प्लांट्स के फ्लावर्स हासिल कर रहा हूँ। है तो ये Sadabahar, Sadabahar मतलब साल के बारह महीने इसके अंदर आपको फ्लावरिंग मिलती रहेगी, लेकिन कभी कम हो जाती है कभी ज़्यादा हो जाती है। तो ज़्यादा फ्लावर हमको लेना है क्योंकि सर्दियों में, सर्दियों का मतलब फ्लावर्स का महीना, फ्लावर्स इतने सारे किस तरह हम ले सकते हैं, आज की वीडियो में आपको मैं यही दिखाऊँगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके सॉइल मिक्स की। सॉइल मिक्स मैं नॉर्मल यूज़ कर रहा हूँ। नॉर्मल गार्डन सॉइल सिक्सटी परसेंट है, ट्वेंटी परसेंट इसके अंदर काउ डंग मैन्योर है और ट्वेंटी परसेंट इसके अंदर सैंड है। इसके अलावा मैंने अपने इन Sadabahar के प्लांट्स को ग्रो बैग में लगाया हुआ है। बारह इंच का ये ग्रो बैग है। इसको हम किसी भी पोट में लगा सकते हैं, मिट्टी का क्ले पोट हो या फिर प्लास्टिक का पोट हो या फिर ये हो। और मैंने इसको जो ये नॉर्मल एक साइज़ दिया है इसलिए दिया है कि इसके अंदर मैं इसकी मल्टीपल ब्रांचेस निकालूंगा और इसके अंदर मल्टीपल ब्रांचेस आने की वजह से प्लांट्स के फ्लावर्स और भी भर जाएंगे। एक ये भी इसका एक तरीका होता है कि हम इसकी प्रूनिंग करते रहें और इसकी कटिंग करेंगे तो इससे क्या होगा कि इसके नीचे से अलग-अलग ब्रांचें निकलेगी, जिसकी वजह से ये और घना होगा। और जब घना होगा तो आप देख सकते हैं कि घने एक साथ इसको जब हम रखते हैं तो इतने सारे फ्लावर्स होते हैं तो इसकी एक ब्यूटी अलग ही निखर कर आ रही होती है। और अब हम इसकी वाटरिंग की बात करते हैं। Sadabahar को वाटर हम तभी देंगे जब इसकी टॉप सॉइल ऊपर की सूखी हुई हो। इस वक्त आपको इसकी सॉइल देख रही है, इसमें आपको नमी दिख रही है क्योंकि मैंने कल इसको पानी दिया है। जब तक इसके ऊपर की टॉप सॉइल एक इंच तक सूखेगी नहीं तब तक मैं इसको दूसरा पानी नहीं दूंगा। Periwinkle दो किस्म के होते हैं Sadabahar ये फ्लावर्स वाले प्लांट्स दो किस्म के होते हैं, एक Hybrid Vinca Plants होते हैं और एक ये वाले विनका प्लांट्स होते हैं। विनका भी इसका नाम है जो आपको मैं बता चुका हूँ। तो ये देसी Sadabahar है। देसी Sadabahar में अगर सम टाइम पानी ओवर वाटरिंग भी हो जाए तो हमें थोड़ा वेट करना चाहिए और ये प्लांट सर्वाइव कर जाता है। लेकिन अगर आपने Hybrid Vinca Plants लगाया है तो उसको तो आप वाटरिंग बहुत ही एहतियात से देंगे, क्योंकि अगर उसका वाटरिंग ज़्यादा हो जाएगा तो वो बर्दाश्त नहीं कर पाते और वो जल्दी ख़राब हो जाते हैं। और उनको पानी देने का तरीका भी अलग ही होता है कि जब आप Hybrid Vinca Plants को पानी देंगे तो नीचे से पानी देंगे कि इसकी टहनियों को या इनके पत्तों को टच ना हो, वरना फिर वो सर्वाइव करना उनके लिए मुश्किल हो जाता है। देसी प्लांट्स का मसला नहीं है, आप इसको शावरिंग भी कर सकते हैं और इसके पत्तों को वॉश भी कर सकते हैं और ऊपर से भी पानी डाल सकते हैं। बस ये थोड़ी सी एहतियातें हैं दोनों में, देसी विनका प्लांट में और Hybrid Vinca Plants में।
अब बात करते हैं अपने इस फ्लावर्स प्लांट्स के लिए सनलाइट की, कि इसको कितनी सनलाइट देनी है। Sadabahar एक सन लवर प्लांट है, इसको फुल डे की सनलाइट की ज़रूरत होती है। जिस जितनी ज़्यादा से ज़्यादा इसको सनलाइट मिलेगी उतने ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर्स खिलाएगा ये। तो हमें इसको ऐसी लोकेशन देनी है, स्पेशली सर्दियों में, क्योंकि सर्दियों में सन वैसे ही हॉट हीट नहीं होती इतनी, तो इसको ऐसी लोकेशन देनी है कि जहाँ पे इसको सन काफ़ी मिल सके। अब आखिर में हम बात करेंगे अपने उस सीक्रेट प्लांट्स की जिसकी वजह से मैं इसके अंदर भर भर के फ्लावरिंग ले रहा हूँ। तो वो क्या राज है, आइए मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये है टी लीव्स, चाय की पत्ती। जब हम अपने घर में चाय बनाते हैं तो फिर उसके बाद जो पत्ती यूज़ हो जाती है उसके अंदर, तो उसको बिल्कुल भी फेंकिए मत, क्योंकि ये चाय पत्ती इतने काम की चीज़ है कि इसके अंदर आपको एन पी के भरपूर मात्रा में मिल जाएगा। एन पी के मतलब इसके अंदर बहुत सारे नाइट्रोजन है, फास्फोरस है और पोटेशियम है, और ये हमारे प्लांट्स के लिए बहुत ज़रूरी है। तो जब भी आप अपने घर में टी बनाएं और इसको उसके बाद वो जो यूज़ की हुई टी है उसको बिल्कुल भी फेंकिए मत। उसको आप एक काम कीजिए कि उसको आप अच्छे तरीके से वॉश कर ले, क्योंकि उसके अंदर मिल्क भी होता है, शुगर भी होती है, उसको हमको अच्छे से वॉश कर लेना है। अगर बगैर वॉश किए उसको हम यूज़ करेंगे तो हमारे प्लांट्स की मिट्टी के अंदर फंगस लग सकता है और दूसरे कीड़े मकोड़ों का भी अटैक हो सकता है। अच्छे से वॉश करने के बाद मैंने एक प्लेट ली है, इसके अंदर मैं इसको यूँ फैला देता हूँ और धूप में रख देता हूँ। दो दिन के लिए इसको धूप में सुखाता हूँ। फिर इसके बाद मैंने एक बॉक्स रखा हुआ है जिसके अंदर मैं इसको जमा करता हूँ। ये देखिए तो कितनी सारी मैंने इसके अंदर ये जमा की हुई है। तो ये फ्री का फर्टिलाइज़र है और बेस्ट फर्टिलाइज़र है हमारे फ्लावरिंग प्लांट के लिए। किसी भी फ्लावरिंग प्लांट्स के लिए अगर हमें उनमें ज़्यादा फ्लावरिंग हासिल करनी है तो हम इसको यूज़ करेंगे। अब इसको यूज़ करने का आपको मैं तरीका दिखाता हूँ। उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि किसी भी फर्टिलाइज़र को अपने प्लांट्स में यूज़ करने से पहले हमें उसकी क्वांटिटी का अंदाज़ा ज़रूर रखना होता है, क्योंकि कोई भी प्लांट्स हो अगर हम उसको ज़्यादा फर्टिलाइज़र देंगे तो वो प्लांट्स ख़राब हो सकता है, अगर ज़्यादा खाद हम उसको देंगे तो। तो अब मैं जो अपने प्लांट्स को खाद दे रहा हूँ, ये देखिए बारह इंच का ये ग्रो बैग है। तो इसके अंदर मैं ये जो टी है लीव्स, इसका एक स्पून, एक स्पून इसको मैं इसके अंदर यूँ फैला दूँगा। ये एक स्पून इस बारह इंच के गमले के लिए बहुत काफ़ी है और पंद्रह दिन में हम एक बार इस प्लांट्स को ये टी लीव्स दे सकते हैं। पंद्रह दिन में एक दफ़ा इसको टी लीव्स दे सकते हैं, जिससे इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी चल रही है। और ये फ्लावरिंग का रिजल्ट आपके सामने है कि कितने अच्छे फ्लावर्स, ब्यूटीफुल फ्लावर्स मैं इसे ले रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने अपने सारे प्लांट्स के अंदर इसको एक एक स्पून को डाल दिया है। अब हम इसको क्या कर सकते हैं, या तो इसको इसी तरह छोड़ सकते हैं या फिर हम इसको मिट्टी के अंदर यूँ मिला भी सकते हैं। और फिर जब हम इसको वक्तन फ़क्तन पानी देते रहेंगे तो ये अपना काम करना शुरू कर देगा। और प्लांट्स की रूट्स में ये पहुंचकर अपना काम ऐसा करेगा कि आपके प्लांट्स में इतने फ्लावर्स लगेंगे कि आप काउंटिंग करना ही आप भूल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, बहुत आसानी से हम अपने फ्लावर्स प्लांट्स का ख्याल रख सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये मेरा तरीका, ये secret fertilizer यूज़ करने का, जिससे हमें मैक्सिमम फ्लावर्स मिल सकें, जो आपको यहाँ दिख रहे हैं, गुच्छों की सूरत में फ्लावर्स लगे हुए हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये पसंद आया होगा। तो इसके लिए आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।